हम लोग बहुत गरीब हैं।
हम्म देखिए।
अब अपना अभी जो ज़मीन है, ज़मीन केवल है, बाइल कुछ नहीं है, घर अपना धंस रहा है। और आधार कार्ड उधरी से हम लोग जो फ़ोटो भेज दिए थे ना, उधरी से वो आधार कार्ड बनवा लिया है। उसका मालिक बूढ़ी तो बोलता है कि हम लोग अपना से बनवाए हैं, क्या आधार कार्ड में जाओगे घर, ऐसा बोल देती है। अकेले कैसे आएगी? और अभी मोबाइल भी खरीदने बोलते हैं तो खरीदबे नहीं दे। एक मोबाइल था उसको वो पानी में डुबा दिया उसका मालकिन। इतना हरामजादी है।
ऐसा काहे जाने दिए?
घर में प्रॉब्लम है ना, इसलिए हम भेज दिए उसको।
काम करेगी, पैसा लाएगी।
हाँ, वही बोल के हम भेज दिए।
अच्छा,
घर का हम लोग बहुत परिस्थिति थे ना, इसलिए हम भेज दिए। वो बोला कि हम लेके जाएंगे बोल के बोला, और आप लोग का घर में इतना परिस्थिति है तो कुछ पैसा कमा के लाएगी चाहे देगी, और कुछ कुछ आप लोग भी कुछ कर सकोगे बोल के बोल के वो लेके चल गया, इसलिए हम भेज दिए।
लेकिन बेटी अभी तक लौट नहीं आई है।
लौट नहीं आ रहा है।
अभी मैं simdega जिला के बानो प्रखंड अंतर्गत बिंझमरचा गांव में हूं। यहां पर एक ऐसा मामला सामने आया है जो पूरे jharkhand में ऐसे मामले देखने को मिलते हैं। यहां मेरे पीछे एक देख रहे होंगे घर है, यहाँ की एक लड़की जो है वो मुंबई काम करने के लिए गई हुई थी। 15 मार्च 2022 जो है यहाँ से निकली थी, मगर अब तक जो है लौट कर नहीं आई है। कारण क्या है, इनके घर वालों से बात करेंगे। इनके माता-पिता घर पर हैं और अपनी बेटी को शकुशल लौटाने के लिए गुहार लगा रहे हैं। आपने देखा होगा, मैंने कई बार ऐसी जो है घटनाएं आपको दिखाई होगी, चाहे वो simdega का हो जहां पर एक लड़की को घर में जो है बेच दिया गया था 3 लाख रुपए में। वहीं अगर हम बात करें तो रनिया क्षेत्र में भी 20 साल से एक लड़की एक घर में फंसी हुई थी। तो आज हम पूरे घटनाक्रम को जानेंगे, क्योंकि आदिवासियों के क्षेत्रों में देखा जाए तो ज़्यादातर यहाँ के लोग जो हैं वो प्रदेश कमाने के लिए जाते हैं, दूसरे राज्यों में कमाने के लिए जाते हैं, दूसरे के घरों में काम करते हैं। यहाँ के मजदूरों की वही सेम स्थिति है। तो चलिए हम इन्हीं से ही बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
सुषमा कंडुलना, बिंझमरचा, जारा टोली।
गांव? जरा टोली।
हाँ।
बेटी का नाम?
सरोज कंडुलना।
कब गई थी बेटी काम करने मुंबई? लगभग
2022।
22 में। किसके साथ गई थी?
पुष्पा किले चिकना था ना, पुष्पा किले
पुष्पा। कौन कौन गांव की पुष्पा?
चोरबंदू।
अच्छा अच्छा, पुष्पा के साथ गई थी। तो 2 साल 2.5 साल हो रहा है, तो आपकी बेटी वापस नहीं आई और वो वापस आ गई है क्या?
हाँ, आ गई वो वापस। उसको हम लेने के लिए आ, लेके आओ बोले तो नहीं लेके आया।
कितने क्लास तक पढ़ी थी आपकी बेटी?
आठ क्लास।
कितना उम्र था बेटी का?
बीस।
20 साल। पहले नाम बताइए आपका।
मेरा पौलुस कंडुलना है।
लगभग 2.5 साल हो गए बेटी घर से निकली हुई है। आप क्या काम करते हैं?
हम क्या काम करेंगे, खेती बाड़ी का देहात का काम करते हैं।
बेटी से बात किए थे?
हम तो कभी कभी करते हैं उसको।
फोन में बात हुआ था दो कुछ दिन पहले? क्या बोल रही थी बेटी, क्या बोल रही थी?
घर में मोबाइल ही नहीं था तो कैसे बात करेंगे।
अच्छा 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 अच्छा, एक चीज बताइए, बातचीत हो रहा था आप उस बेटी से, तो बेटी क्या क्या जानकारी दी, किस जगह में है, क्या परिस्थिति में है, क्या क्या बता रही थी आपको?
एक दूसरे। हमको बोल रही थी कि हम पूरा परिश्रम में है, काम करते करते पूरा ये लग जाता है, कब आएगी लेने के लिए।
पैसा मिल रहा है उसको? पैसा भेजी है कभी?
हाँ छः महीना का। छः महीना का हाँ हाँ।
छह महीना का पैसा भेजी है? छह महीना का एक महीना में कितना मिला है उसको?
आठ हज़ार।
बस आठ हजार।
हाँ एक महीना।
ढाई साल से वो बाहर है, ढाई साल से घर में काम कर रही है, लेकिन छह महीना का बस पैसा मिला है, वो भी मात्र आठ हजार पर महीना के हिसाब से।
हाँ छः महीना। हाँ हाँ बस।
फिर क्या बोली उसके मालकिन के बारे में, क्या बोली घर के बारे क्या बोली, कौन सा जगह में है, क्या क्या बताइए बताइए।
वो उसका मालकिन बोलती है कि यहीं पर हम खाता खुलवा देंगे और बेटी अपना को नहीं भेज पाएँगे, अभी काम सब सीख गई, यहीं पर रहेगी, अपना ये सब कर देंगे, वो ये कर दें।
मालकिन से बात हुआ था?
हाँ हाँ मालकिन से भी बात हुआ था, हम ही किए थे।
क्या नाम है मालकिन का, क्या नाम है?
नहीं जानते हैं, उसका नाम बताई थी पर भूल गए हम।
अच्छा अच्छा, कौन से जगह में है वो भी जानकारी है क्या? क्या कागज दिखा रहे थे, लेके आइए उसको, रख दिए क्या? यही मतलब यही एड्रेस में मतलब बेटी फंसी हुई है।
हाँ हाँ
ए बी तीन सौ एक नीरा टावर, आंध्रा नीरा लिख, बड़निवाली रोड है ना,
हाँ हाँ नीरावली रोड,
मेहन रोहन रोड की मेहन रोड लिखा है,
नेहन रोड,
मेहन रोड मेहन रोड।
मेहन रोड। और ये चार सौ क्या लिखा हुआ है, ये अलग चीज़ है पर लेकिन ये भी
अलग चीज़।
हाँ हाँ।
तीन सौ एक ये यही घर में गई हुई है।
हाँ तो मकान नंबर। हाँ हाँ
तो और बेटी क्या क्या जानकारी दी बताइए तो, और क्या क्या जानकारी दी है, जैसे मारपीट होता है या फिर किसी तरह का गलत व्यवहार होता है, और क्या काम करती है पहले बताइए, वो घर में क्या क्या काम कर रही है?
वो सब तो
सारे काम करती है।
सारे काम।
हाँ खाना उना सब चीज़, कपड़ा लत्ता सब चीज़, झाड़ू पोछा सब चीज़ करती है,
गलत बात सब तो ये सब।
अच्छा,
सब चीज़ वही करती है।
फोन उसके पास रहता है कि नहीं?
रहता है रहने का तो, लेकिन अपना मैडम दे देती है, उस टाइम वो बात करती है, नहीं तो नहीं देती है तो बात कर नहीं पाती है।
ओ मतलब मैडम जैसे उसको बात करवाएगी तो बात करेगी।
हाँ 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 और नहीं तो नहीं ले लेती है।
अच्छा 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 अच्छा।
कितना तो
ये एड्रेस जो दिख रहा है, लिखा हुआ है, ये एड्रेस कौन बताया था आपको?
अपना बेटी ही बताई थी।
आपका बेटी?
हाँ सरोज ही बताई थी।
तो उसका जो मालकिन है वो बोलती है कि हम लोग नहीं छोड़ेंगे।
हाँ दिसंबर में इन बार बोल दी, हम बोले कि पुष्पा जो आ रही है तो उसके साथ भेज दीजिए बोल के बोले हम, तो बोल रही है कि नहीं वो तो होली दिन में ही टिकट कटवा दिया है और टिकट कर लिया है तो हम भेज नहीं पाएँगे, आप तो आपको ये दिसंबर में भेज देंगे।
आप हम्म।
और वो बोल रही है कि हवाई जहाज़ से। तो हवाई जहाज़ अपना बेटी एक दुई भी उतना को नहीं होता है तो हवाई जहाज़ कैसे आ पाएगी?
अकेले कैसे आएगी?
अकेले कैसे आएगी? और अभी मोबाइल भी खरीदने बोलते हैं तो खरीदबे नहीं दे।
हाँ हाँ।
एक मोबाइल था उसको वो पानी में डुबा दिया उसका मालकिन। इतना हरामजादी है।
अच्छा मतलब इतना वो एक तरह से देखा जाए तो उस पर जो है रोक किया जा रहा है कि मोबाइल यूज़ करती थी पहले तो उसको पानी में उसके मालकिन ताकि घर वाला से बात ना करे।
पानी में डुबा दिया हाँ पानी में डुबा दिया। ना करे बोल के। और अपना जो मोबाइल दिया है उसको भी कभी कितना अपना मामी से रोज रोज बात करती है बोल के उसको भी डांटती है।
कितना वो है घर में उसका काम करने वाला? एक ही हुआ आपके बेटे?
एक ही हाँ अपना बेटी केवल।
एक ही बेटी हुआ। मतलब घर में बात करना भी नहीं है, डांटेंगे भी।
हाँ।
और सबसे बड़ा चीज है कि घर के अंदर अगर वो बात कर रही है तो वो निगरानी में बात कर रही है और अपने परिवार वालों को ये भी नहीं बता पा रही है कि उसके साथ क्या कुछ गलत हो रहा है, क्या कुछ उससे कहा जा रहा है, डांट डपट किया जा रहा है, हो सकता है मारपीट भी किया जा रहा है, तमाम तरह की चीज़ें हो सकती है, लेकिन परिवार वालों के सामने जो है वहाँ पर वो मुंह अपना नहीं खोल पा रही है। यही ना बात है, अपना बेटी, जब आपका बेटी जो है कुछ नहीं बोल पा रही है, अब क्योंकि फोन करेगी मालकिन बगल में रहेगी, सुनती होगी ना, सुनती होगी क्या क्या बात हो रहा है।
हाँ हाँ। कुछ बोल नहीं पा रही। रहेगी तो क्या बताइए हाँ हाँ। बोलती है कि कितना अपना मम्मी से बात करती है, बंद कर दो और जाओ रख दो मोबाइल और अपना काम करो, ऐसा डांटती है उसको।
अच्छा वो तो बात हो गया जो आप बता रहे हैं, कौन महिला लेकर गई थी बताए थे? कमला, पुष्पा, पुष्पा।
पुष्पा।
तो पुष्पा फिर दोबारा गई काम करने?
हाँ वो आई थी पहले लेके उसका गया और काम में लगा दिया, उसके बाद में फिर से आया था, फिर से और
तो क-, कमला को आप नहीं बोले कि मेरा बेटी को काम में लगा दे, ओ, पुष्पा, पुष्पा को आप नहीं बोले क्या?
हम बोले उसको कि लेके आओ, आप आ रही है तो लेके आओ और साथ में फिर से भेज देंगे, ऐसा हम उसको ऐसे ऐसे झूठ बना के बोल रहे थे, लेकिन वो लेबे ला के पहुँचाबे नहीं किया अपना घर में।
पुष्पा लेकर गई है, अपना जिम्मेवारी में लेकर गई है, तो पुष्पा नहीं बता रही है कि कौन घर में लगाए हैं, बताई कि नहीं?
हाँ। वो उसको पता ही नहीं हो रहा है तो कहाँ से ला के।
तो आप नहीं बोले कि पुष्पा लेकर ग-, आप लेकर गए, उसको किसके हाथ में सौंप के आए, कहाँ बेच दिए, नहीं बोले पुष्पा को?
हम उसको डांटे, तू तो बोलती है कि साला कितना अच्छा से हम बात कर रहे हैं तो तुम लोग गाली देते हो बोल के फ़ोन काट दे।
अच्छा ऐसा उसका नंबर है ना, वो जो लिखे हैं वही नंबर है।
हाँ। हाँ वही है नंबर, लेकिन नहीं अभी तो घर में आया।
अभी दिल्ली में है, घर में है, शादीशुदा है वो?
हाँ। हाँ शादीशुदा है, दो बच्चा है, एक लड़की है एक लड़का है।
अच्छा बताइए, क्षेत्र से उसके साथ आपकी बेटी सिर्फ गई थी कि और लोग भी जाती है?
अपना बेटी और उसका जो वो अपना ये नैहर का एक भाई था उसका वो अपना बोहरिया से गया था।
वो लोग सब लौट गया,
वो सब लौट गया और अपना बेटी केवल वहीं पर बचल है, फसल है।
आपका बेटी भर?
हाँ मेरा बेटी केवल फसल है।
क्योंकि हो सकता है इनकी बेटी जो है उनका जो उसका जो उम्र काफी कम था उस समय, तो वो नाबालिग थी, सत्रह साल थी बोल रहे हैं ना? हाँ बताइए, सत्रह साल की थी वो, आधार कार्ड था उसके पास?
हाँ सत्रह साल। हाँ लेकिन अभी आधार कार्ड को तो लेके वो अपना वो जो वो पुष्पा का जो बोहरिया था ना उसका हाथ में था, वो भी आधार कार्ड को नहीं दिया और अपना हाथ में था उसको लेके लौटा के अपना को जिम्मा दे दिया।
आधार आपको जिम्मा दे दिया।
हाँ, और आधार कार्ड उधरी से हम लोग जो फोटो भेज दिए थे ना उधरी से वो आधार कार्ड बनवा लिया है। उसका मालिक बूढ़ी तो बोलता है कि हम लोग अपना से बनवाए हैं, क्या आधार कार्ड में जाओगे घर, ऐसा बोल देती है। वो सबको अपना बेटी बताती है।
अच्छा बताइए, और सबको अपना बेटी बता रही है वो कि मेरा बेटी है।
हाँ हाँ, अपना बेटी बताती है कि हम लोग बनवाए हैं, हम लोग ये आधार कार्ड को नहीं देंगे तो कैसे जाओगे, ऐसा बोल देती है उसका मालकिन।
तो देखिए उसके पास आधार कार्ड नहीं है,
उसका हाथ में आधार कार्ड नहीं है, सबको बताती है।
बस वहां का एड्रेस वो बनवा ली है, डुप्लीकेट आधार कार्ड।
हाँ वो हाँ
एक तरह से उसको बंधक बनाए रखा गया है और डुप्लीकेट आधार कार्ड जो है बनाया गया है, क्योंकि यहाँ का एड्रेस उसमें नहीं है। और उस समय वो नाबालिग थी, उसका जो है अट्ठारह साल भी नहीं हुआ था, तो उसको कैसे वहाँ पे काम पे रखा गया, ये भी बड़ा सवाल है। हम उस नंबर पे भी फ़ोन करेंगे और जानेंगे कि पुष्पा आखिर किस घर पर छोड़ के गई थी और उसके साथ उसका बातचीत होता है या नहीं होता है और परिवार वालों को वो क्या कुछ कही है, क्योंकि इनका सीधा तौर पे आरोप है कि पुष्पा लेकर गई और उसे वहां पर पता नहीं क्या कर दिया। पुष्पा ही ना लेकर गई है।
हाँ, पुष्पा ही लेके गया था।
आप किसको, किसी को तो नहीं जान?
किसी को हम नहीं जानते हैं, बस पुष्पा ही केवल।
पुष्पा ही। अच्छा, तो आप इस हाँ।
सभी कोई बिंझमरचा वाला गांव लोग सभी को जान रहा है कि पुष्पा ही लेके गया है, कोई भी कुछ नहीं बोल सकता है।
अच्छा एक चीज बताइए, इससे पहले और लोग को भी लेकर जाती है
नहीं नहीं, हाँ नहीं लेके गया था कोई को नहीं कि नहीं।
आपका बेटी को बस?
हाँ बस अपना बेटी को बोला, हम लोग का घर परिस्थिति लेके गया और अभी परिस्थिति जो हो रहा है वो भी कुछ नहीं हो पा रहा है हम लोग का।
हाँ
पैसा कमाएगा भेजेगा कुछो कुछो कर लोगा ये कर लोगा, ऐसे बोल बोल के वो लेके चल गया।
बताइए, इन्हें प्रलोभन दिया गया, ये लोग गरीब है।
हम लोग गरीब हैं, हम लोग बहुत गरीब हैं।
हम्म देखिए,
अब अपना अभी जो जमीन है, जमीन केवल है, बायल कुछो नहीं है, घर अपना धंस रहा है।
हम्म बताइए, का ये काफी गरीब है और इसी इसी वजह से जो है बेटी को काम करने के लिए एक विश्वास करके उस महिला के साथ भेज दिए,
सच में हम लोग हाँ उस महिला के भेज दिए हम, विश्वास करके हम भेज दिए।
लेकिन इनके जो है जो विश्वास विश्वासघात किया गया, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो वो पुष्पा के साथ वापस लौट आती। अभी बेटी क्या बोलती है, लेने आओ ना।
हाँ लेने के लिए आ जाइए, अपना बाप को भेज दीजिए, अपना पापा को भेज दीजिए।
आप कभी jharkhand से बाहर गए हैं? ट्रेन व्रेन कहीं से भी नहीं ना गए हैं? गए हैं?
हम नहीं गए हैं, हम तो कैसे जाएंगे।
अच्छा बताइए, तो कैसे ही लोग कैसे जाएंगे? आपका घर में कौन कौन है सदस्य? जैसे आपका पति है और कौन कौन है?
वो एक बेटी है और दो गो बेटा है।
एक बेटा, अरे वो बेटी। अच्छा, बेटी पढ़ाई उढ़ाई कर रही है अभी?
अभी नहीं कर रही है, नहीं।
कोई नहीं पढ़ाई कर रही। बताइए, गरीबी स्थिति है, बेटी को इसलिए भेज दिया गया ताकि वो पैसा किसी तरह से भेज दे, लेकिन घर की स्थिति आप देखेंगे किस तरह से यहाँ पर महुआ चुन का जो है इनका जीवन गुजरता है। मगर आदिवासी इलाकों में भोले भाले लोगों को इसी तरह से बहला फुसलाकर पैसे के नाम से जो है लालच देकर दिल्ली और महानगरों में बेच दिया जाता है। ये मानव तस्करी का खेल इसी तरह से खास तौर पे आदिवासी इलाकों क्षेत्रों में ज़्यादा देखने को मिलता है। खूंटी का क्षेत्र देखा जाए तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा नाबालिग लड़कियों को काम दिलाने के नाम पे बड़े बड़े महानगरों में जो है इसी तरह से बेच दिया जाता है। वहाँ पर मालकिन, वहाँ के जो घर के मालिक मालकिन होते हैं उस पर अत्याचार करते हैं, उनसे बर्तन धुआते हैं, सारे काम करवाते हैं, मगर पैसे सिर्फ आठ हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, पूरा पैसा भी नहीं देते हैं। ऐसा मामला सिर्फ यहाँ का नहीं है बल्कि पूरे jharkhand का है। तो आप सोचिए क्या स्थिति बनी हुई है। यहाँ के परिजन जो हैं उनके लगातार कह रहे हैं कि मेरी बेटी वापस आनी चाहिए। क्या बोलना चाहेंगे आप, बताइए, क्या बोलना चाहेंगे? बेटी वापस आनी चाहिए ना?
हाँ, अपना बेटी को वापस आना चाहिए, अपना किसी तरह से।
आना चाहिए किसी भी तरह से, हम्म हम्म
अपना बेटी को हम चाह रहे हैं, पैसे कौड़ी कुछ नहीं मिले या नहीं मिले, बस बेटी आ जाए।
बस बेटी आ जाए। बड़ी बेटी है,
हाँ, बड़ी बेटी है, छोटी, बड़ी से बड़ी से छोटी।
छोटी है? अच्छा, बड़ी बेटी है अभी, शादी हो गया?
आ, नहीं है वो घर शादी
शादी हो गया, मतलब बड़ी से एक छो, छो, छोटी है।
छोटी है। हाँ छोटी, तीन गो बेटी है, दो बेटा।
अच्छा, तीन ठो बेटी है, दो बेटा है।
हाँ दो बेटा, और बेटा भी छोटे छोटे, ये छोटा है।
बताइए, छोटा छोटा।
हाँ, और एक है जो इतना है, अभी महुआ चुनने के लिए गया।
ये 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 लोग तो हमको लगता है कि बहन को देखी देखा भी नहीं होगा सही रूप से। बात तो किया ये लोग, भाई लोग, भाई से बात तो की, छोटा भाई से फोन उन फोन में?
हाँ नहीं, हाँ कर, हाँ कर रही थी और कर रहा था उस टाइम तो।
हम्म हम्म
और दूसरा का मोबाइल में वीडियो कॉल के भी देख पा रहा था वो भी।
बताइए। हम्म वीडियो कॉल में दिखे थे तो आ, कितना बदली हुई है वीडियो कॉल में?
हाँ हाँ
आप यहाँ से गई थी, फिर वहाँ पहुँचने के बाद कहीं ना कहीं चिंता होगा, कहीं ना कहीं टेंशन भी होगा, डर भी रही होगी, क्या होगा, हम फंस गए पूरी तरह से, है ना?
हाँ, वही बोल रही है।
बताइए, इन्हें मालकिन का भी नाम याद नहीं है, कैसे भी याद होगा क्योंकि वो बताती नहीं है, लेकिन लेकिन मोबाइल नंबर तो बोला है ना,
हाँ, नाम नहीं बता पा रहे हैं हम लोग। हाँ, वो उसका पुष्पा का तो वही है।
पुष्पा का मोबाइल नंबर ये है, और जिस मोबाइल नंबर से आप बात करते थे बेटी से, उसका है ना नंबर? किसके पास है वो नंबर?
ओ रुको रुको, मांग के लाते।
अच्छा, मांग के लाइए आप, जो कुछ करना है करिए। हमारी कोशिश यही रहेगी कि जिस नंबर से बेटी से बातचीत हो रही है हम उस नंबर में हम बातचीत करेंगे, अन्यथा जो पुष्पा नाम की जो महिला बताई जा रही है उस पर कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि वही जो है लेकर गई थी और उसे कुछ पता नहीं है क्या है। हम पुष्पा से भी बात करने की कोशिश करेंगे किस गांव की है, क्या कुछ हुआ है। अच्छा, एक चीज़ बताइए, आप खेती मजदूरी करते हैं, ठीक ना?
हाँ हाँ।
और यही कारण था कि आप बेटी को पढ़ाने मतलब पढ़ा नहीं पाए सही रूप से? हम्म, यही फोटो है, सत्रह साल की उम्र में भेज दिए।
हाँ पढ़ा नहीं पाए। हाँ।
लेकिन आप लोग भी इतना ज़्यादा अंधा तरह से मतलब आंख बंद करके भरोसा कर लिए पुष्पा पर।
नहीं, पुष्पा पर काहे कि हम लोग का मेहमान अपना, हाँ मेहमान पड़ता है किरा, क्योंकि मेरा भागनी ही पड़ता है, इसलिए उसके भरोसा हम कम किए, इसलिए हम भेज दिए।
मेहमाने हैं। हम्म। तो हम आरोप पूरी तरह से जब तक हम उससे बात नहीं करेंगे नहीं कह सकते हैं, लेकिन क्या कुछ हुआ है ये भी जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यही जो है वो तस्वीर है इनके बेटी की। आपको जहां कहीं पे भी अगर दिखाई देती हो, चाहे मार्केट हो क्या हो, मैंने जो एड्रेस दिया है, या फिर मुंबई से कोई भी व्यक्ति अगर देख रहे होंगे तो उसे ढूंढ निकालने में आप भरपूर मदद करें, क्योंकि इनके आसियानों को देखेंगे तो ये काफ़ी गरीब परिवार है और ऐसे ही गरीब परिवार के बच्चों को जो है बहला फुसलाकर मानव तस्करी का शिकार बनाया जाता है, जिसको लेकर सरकार भी कई पहल कर रही है, कई एनजीओ भी इसको लेकर काम कर रहे हैं और लगातार जो है इन आदिवासी क्षेत्रों से उन्हें जो है रेस्क्यू करके jharkhand लाया जाता है। लेकिन आसान नहीं होता है रेस्क्यू करना, क्योंकि घर के अंदर में वो कैद होती है, उनसे संपर्क भी नहीं किया जा सकता है। रिंग किया जा रहा है, बेटी के पास फ़ोन किया जा रहा है, उठाती है या नहीं उठाती है देखते हैं। उसके पास फ़ोन नहीं है, मालकिन के पास फ़ोन है, गांव वालों के द्वारा जो है फ़ोन किया जा रहा है। एक बार रिंग हो चुका है, देखिए।
आपण ज्या व्यक्तीस कॉल करीत आहात ती व्यक्ती उत्तर देत नाही.
आप लोग जब चाहेंगे बात नहीं होगा, ऐसा यही ना बात हुआ?
हाँ।
मतलब बेटी चाहेगी उधर से तब होगा।
हाँ।
आपके पास एक भी फ़ोन नहीं है घर में, तो कोई रिश्तेदार आता है, गांव वाले आते हैं उधर, जिसका नंबर आप दिए होंगे वही उसी से होता है।
नहीं है। हाँ हाँ, वो उसी से होता है।
क्या किस समय करती है, रात में, दिन में, कब, दोपहर?
नहीं, वो कभी उसका टाइम मिलता है ना उस टाइम
कितना देर, कितना देर लगभग बात करते थे?
करते हैं दस पंद्रह मिनट जैसा।
तीन बजे, तीन बजे
दस पंद्रह मिनट।
हाँ हाँ, हाल चाल केवल कैसे हो माँ, कैसे हो।
हाल चाल। अच्छा, उसका बातचीत से आपको कैसा लगता था? मतलब डर से बात कर रही है कि,
नहीं, डर से तो बात नहीं कर रही थी वो पूरा ये हाँ अकेले है सिंगल में।
कि फ्रेंकली बात कर रही, अकेले सिंगल में?
और उसका जो सामने रहता है ना, उसका अपना जो घर परिवार लोग जो काम करने गया है वो घर लोग रहता है, वो सामने भी बात कर लेती थी।
तो सबके सामने बात करती थी?
हाँ, सब सबके सामने बात कर लेती।
मुंडारी में ही?
हाँ, मुंडारी में बात।
वो लोग तो मुंडारी नहीं समझता है।
नहीं समझता है तो बोलता है उन लोग की अपना माँ बाप से अपना भाषा से बात करते हो तुम तो हिंदी से बात करो बोलती है। और अपना मालकिन बूढ़ी तो बोलता है कि बोलती है कि नहीं अपना भाषा ही से हम बात करेंगे, ऐसा बोलती।
मेरी माँ लोग हिंदी नहीं समझती है, ऐसा बोलना चाहिए ना।
हाँ हाँ
मतलब एक तरह से कहा जाए इसलिए लोग हिंदी भाषा, क्योंकि वो लोग नहीं समझेगा ना, वो लोग को लगता होगा कि क्या क्या बता रही होगी।
हाँ, वही हाँ हाँ, वही बताते हैं बोल के वो समझने का बात करवाती है उसको हिंदी से।
हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा।
तो वो बोल देती है सरोज जो बोलती है कि नहीं हम, हम मेरा माँ बाप बात ये समझ में नहीं आता है हिंदी से,
हम्म, हम्म, सही बोलती है।
मुंडारी से ही बात
मुंडा ही से बात करती है।
मतलब अभी आपका जैसे सप्ताह में, एक सप्ताह में कब ना कब एक सप, एक सप्ताह में एक बार आता है, एक बार आएगा।
हाँ, एक सप्ताह में एक बात, एक बार आएगा यानी दो बार आएगा, बस उतना ही। अब अपना हाथ में तो मोबाइल ही नहीं रहता है, कोई एक दूसरे से कर लेता है, जिसका नंबर दे दिए हैं उसी से कर लेता है, वो भी रिसीव नहीं करता है, बात भी नहीं
अब कब आएगा?
करेगा तब ना बातचीत करेंगे।
करवाता है, तो कैसे करेंगे बात।
लेकिन जो है नंबर से ट्रेसिंग किया जा सकता है किस घर पर है और रेस्क्यू जो है आसान हो सकता है। हम कोशिश करेंगे पूरी अपने ओर से, क्योंकि नंबर से लोकेशन पता चल जाएगा। एड्रेस अगर नहीं भी मिल पा रहा है, एड्रेस अगर उस जगह पे नहीं भी है तो उसको बाहर निकालने की कोशिश जो है जारी रहेगी। हेलो, हाँ, पुष, पुष, पुष्पा जी से बात हो रही है। जोहार।
हाँ रे जोहार। एड्रेस तो मालूम है हमको। वो मतलब साथ में लेके आने का,
क्या बोले?
साथ में लेके आने का था हमको तो।
तो क्या हुआ, नहीं लेके आए? हेलो हेलो हेलो, हाँ हाँ, हम बोले कि साथ में लेकर आने वाले थे, लेकिन क्या हुआ?
वो कुछ नहीं हुआ।
कुछ नहीं बोली वो, आवाज़ नहीं आ रहा आपका।
थी। तो वो लेके नहीं आई स्टेशन।
कौन लेके नहीं आई स्टेशन?
मैडम।
अच्छा, तो आपके साथ वो कब गई थी? वो ये लोग बता रहा था कि 2022 15 मार्च को गई थी, इसी दिन गई थी क्या?
जी हाँ, तो सही सलामत ही है, खाना पीना सब चीज अच्छा से ही मिलता है।
लेकिन उसको आने नहीं ना दिया जा रहा है, वो काफ़ी साल से मतलब वही है, आने नहीं दिया जा रहा है, ऐसा सुन रहे हैं। घर वाले बोल रहे थे कि बेटी आना चाह रही है, लेकिन उसका आधार कार्ड उधर का बना है और वो लोग उसको आने नहीं दे रहा है, ऐसा बता रहे थे। यही बात है क्या?
वो तो भेजने को चाह रही है, तो उसका मम्मी पापा लोग को बोले थे कि आप लोग आ जाइए और आप लोग साथ में लेके आ जाइए, वैसा बोले थे, तो वो लोग भी नहीं आए। फिर मेरा तो अ, मेरी बहन का ही शादी था, इसीलिए मैं आ गई। और हमको बुलाई थी मैडम, मतलब अपना
अच्छा अच्छा,
घर बुलाई थी हमको, तो लड़की अभी मैं भी कहीं नहीं देखी हूँ वहाँ मुंबई में। जैसे मैं भी वहाँ सोसाइटी में मैं भी काम कर रही थी, वहाँ एक दिन भी छुट्टी नहीं मिलती है।
अच्छा अच्छा।
तो कैसे मैं वो आ पाऊंगी वहाँ अकेले?
अच्छा, आपके थ्रू में।
तो एड्रेस पता सब तो सारा ही उन लोग को बता दिए है उसका उसकी मम्मी पापा लोग को।
अच्छा अच्छा, तो आप आप वहाँ क्या काम करते थे और वो मतलब आपके थ्रू में काम में लगी है क्या वो वहाँ पर?
वहाँ का एड्रेस। मेरे थ्रू में तो नहीं लगी थी पहले, वही क्या बोलते हैं एजेंट के द्वारा सब लोग ही काम में लगे लगे थे।
अच्छा।
तो बाद में वो तो वैसे ही मतलब काम कुछ नहीं जानती थी।
हम्म।
फिर चार जगह पांच जगह ऐसे ही बदलते गई, वहाँ मैडम सब भी निकाल देती जानेगी तो आके क्या फायदा है वैसा बोल के। फिर उसका पापा गोवा के कहाँ गए थे उस टाइम हम लोग उसका पापा को बोले कि आप यही रास्ता से आइएगा और उसको लेके घर आइए, वैसा बोले थे तो वो भी नहीं आए वहाँ।
रेंगे जो करना है। बाबू मांडी रेंगे जो करना
अच्छा, मतलब परिवार वालों को उसकी मैडम बुलाई थी अपना घर क्या?
हाँ बुलाई थी तो।
अच्छा, ये लोग मतलब जा नहीं पाया वहाँ पे, एड्रेस जिस एड्रेस में दिया गया था उसमें ये लोग को बुलाया गया था।
अभी तो वो लोग नहीं आए हैं, वो तो बुलाती है कि आ जाइए आ जाइए बोल के, वैसे तो बोलती है।
मतलब परिवार वाला वहाँ जाएगा तो बेटी आ जाएगी ना?
तो बेटी भी आ जाएगी और पैसा भी मिलेगा ना सर।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, ये पांच बार मतलब पांच जगह चेंज कर चुकी है क्या? मतलब पहले अलग अलग जगह काम की थी ये?
जी हाँ, तो उधर से तो पैसा थोड़ा बहुत मिला उधर से।
अच्छा।
क्या बोलेंगे, एक जगह से तीन हजार वैसे ही मिला। <laughs>
अच्छा, तीन हजार महीना का? बाप रे, इतना कम।
वैसा वैसा करते, मतलब कुछ नहीं जानती थी तो वहाँ पर कौन देगा सर वहाँ खाने पीने के लिए। हाँ अभी तो सीख गई है, अभी तो सब काम जानती है।
अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं तो उस समय तो नाबा, नाबालिग नाबालिग थी, सुनिए ना, हेलो, उस
अभी तो खाना भी बना लेती है, रोटी चाय सब चीज अभी तो काम करती है।
लेकिन एक चीज़ बताएं आपको, जैसे उस समय नाबालिग थी और नाबालिग को तो काम ऐसे करवाना नहीं चाहिए ना कोई भी।
हाँ लेकिन मतलब अठारह साल की तो है कहाँ अभी।
अभी नहीं, पर जब गई थी उस समय तो उसका अठारह साल नहीं ना हुआ था।
नहीं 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 हुआ।
हाँ नहीं हुआ था।
और मतलब जहाँ जहाँ जगह जगह चेंज की वहाँ से, यहाँ पे जो अभी है घर में, वहाँ कितना दिन रही है अभी, कब से काम कर रही है जो अभी नया घर में जो मैडम?
हाँ तो अभी क्या बोलेंगे, हो गया कितना, हम भी इतना उसको याद करना चाहिए वो सब, लेकिन नहीं याद करती है।
अच्छा, तो देखिए मदद करिए ये लोग का।
हो गया डेढ़ साल जैसा तो हो गया ही।
अच्छा, डेढ़ साल से काम कर रही है यहाँ पर।
हो गया उतना इतना तो।
हो हो हो।
अच्छा तो देखिएगा व्हाट्सअप क्या बोलते हैं एड्रेस एक बार एक बार बता सकते हैं दोबारा कहाँ एड्रेस है?
एड्रेस तो मैं नहीं बता पाऊंगी अभी तो मेरा एड्रेस तो वहाँ वहाँ मुंबई में ही छूट गई मैं ए, लिख के रखी हूँ मैं।
अच्छा आपके पास जो लिख के रखे हैं उसको बाद में बता दीजिएगा हमको, ठीक ना?
कैसे बताऊंगी मैं मैं तो यहाँ घर आ गई हूँ।
तो वो एड्रेस जो है मुंबई में छूट गया?
जी, एड्रेस तो बता दिए हैं वो उन लोग को, उसका मम्मी पापा लोग को।
अच्छा अच्छा, एड्रेस बता दिया। अच्छा मैडम का नाम क्या है?
उसका मैडम का नाम क्या पता, उसको भी मैं भूल गई।
अरे तो कैसे ढूंढेगा ऐसे में, तो उतना बड़ा महानगर है, इतना बड़ा गली कोचा है, इतना छोटे छोटे कमरा है, बड़ा बड़ा फ्लोर बिल्डिंग, तो ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। देखिए मदद करिए परिवार को।
अरे मैं तो अभी लौटूंगी ना अभी, और मेरा दो सप्ताह टाइम है इधर रहने के लिए, फिर मैं वापस आऊंगी।
हाँ तो फिर
वो एड्रेस मिला है ना हमको।
हाँ तो दो सप्ताह बाद आप जाइएगा तो हाँ।
वही नंबर से हम लोग ढूंढेंगे तो दूसरा लोग के साथ हम लोग का गांव वाले सब भी है ना, लड़के लोग।
अच्छा हाँ तो
तो मतलब के साथ नहीं कर रही है ना।
अच्छा अच्छा, नहीं तो अगर आना चाहेगी तो देख लीजिए, बात बात करके भेज दीजिए, परेशान है।
उतना तो सकते हैं, लेकिन उसका मम्मी पापा सब नहीं आपके साथ ही लेके आइए वैसा बोलते हैं।
एक जगह से दूसरे जगह उन्हें जो है ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। आज इस घर में काम की, फिर उसके घर वाले उसे फिर अन्य जगह पर भेज देते हैं। simdega का मामला में तो ऐसा था कि उसे जो है दिल्ली से उत्तर प्रदेश शिफ्ट कर दिया गया था और बाकायदा वहां पर मजबूरी में उसे एक व्यक्ति से शादी करना पड़ा और वहां पर उसे जो है ढाई पाँच लाख रुपए कितने रुपये में बेच दिया गया था। फिलहाल वो शकुशल घर आ चुकी है, हमने भी वो रिपोर्टिंग की थी और हम इस रिपोर्टिंग में भी कोशिश करेंगे कि हम उस लड़की जो गई है इस घर की उसे हम वापस लाने की भरपूर कोशिश करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दिखाएं कि किस तरह से jharkhand में आदिवासियों के साथ क्या कुछ होता है, कैसे लोग मजबूरी में प्रदेश कमाने के लिए जाते हैं, सही मूल्य भी नहीं मिल पाता है, क्योंकि हम लगातार दिखा रहे हैं कि यहाँ के मजदूर वहाँ अन्य राज्यों में जाकर फंस जाते हैं, चाहे वो पुरुष हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो बच्चे हों, किसी भी तरह का हो, मगर हर बार यही देखने को मिलता है। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहे News Aapka, आगे की जो भी अपडेट होगी हम इस चैनल पर दिखाते रहेंगे। धन्यवाद।